Hello everyone, स्वागते आप लोगों का मेरी YouTube चैनल LWD Job में कस्तूर्वा गांदी बालिका आवासिय विध्याले से वेकंसी का बिल्कुल नया विज्यापन्द है जिस में 13 कस्तूर्वा विध्याले से वेकंसी है आपका सेलेक्शन इन 13 कस्तूर्वा विध्याले में किसमे होगा तो आप जब form apply करेंगे, merit list तयार होगी उसके आधार पर ही जो है आपको पता चलेगा अलग-लग subject में वेकंसी है fees बिल्कुल नहीं देनी है नहीं कोई exam होगा, नहीं कोई interview होगा चैन केवल merit के आधार पर होगा आपके high school, intermediate, snatak और B.Ed में जो आपके marks है उसके आधार पर ही selection आपका हो जाएगा तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले official website पर सिधार्थ नगर की चलेंगे और सिधार्थ नगर की official website पर आप जैसे ही आते हैं यहाँ पर सबसे उपर बिल्कुल नया विज्यापन है Teaching and Non-Teaching Vacancy in Kasturva Gandhi बालिका विध्याले बस इस पर क्लिक करना है यह जो है आविदन पत्र का प्रारूप है इसे ही आप लोगों को डाउनलोड करके फिल कर लेना है लिंक आप लोगों को वीडियो के नीचे description box में मिल जाएगा इसे आप फिल करनेंगे अपने जितने भी 10 के बाद के अब तक के जो भी आपके document है उनकी photocopy लेनी है उनके नीचे sign करने है और साथ में दो लिफाफे भी जो है इसमें attached करने है और जिस भी आरक्षित वर्क से आप है तो वो certificate का जो photocopy है वो भी आप लगाए और application form में भी जो है ये चीज mention करें ठीक है आप लोगों को भी बता दूँगी किस तरीके से जो है वो आप लोग आविदन करेंगे वेकेंसी जो है तेरा कस्तूरवा गांधी बालिका आवास्य विध्याले से है 628 को पढ़ाने के लिए sectioning और गयर section पद यानि teaching and non-teaching staff के लिए 27 जुलाई 2024 को ये विज्यापन जारी किया गया है 16 अगस्त अंतिम तिथी है आविदन करने की सिधार्थ नगर के लिए 5 बजे तक आप आविदन कर सकते हैं आपका selection इन 13 कस्तूरवा विध्याले में किसमे होगा तो ये तो merit जब बनेगी उसी से पता चलेगा फिलाल वेकेंसी जो है किन सब्जेक्ट की है तो गनित कुल जो है 22 पदों पर वेकेंसी आई है जिसमें गनित के 2 पदों पर वेकेंसी है और अंग्रेजी के 4 पदों पर वेकेंसी है कम्प्यूटर के 8 पदों पर वेकेंसी है गनित के लिए और अंग्रेजी के लिए आप अगर आविदन करेंगे Salary यहाँ पर full-time teachers की 24,200 पर मन्थ, ये भी आप ध्यान दें यहाँ पर, आप जिस भी आरक्षित वर्ग से हैं, तो आप लोग जो है, अपना जो वर्ग है, वो जरूर मेंशन किया करें application form में, computer teacher के लिए, जो की अंसकालिक है, इसमें, B.A.D. वाले, L.T. वाले, या P.G.D.C.A., B.C.A., B.S.C. computer वाले, या फिर कोई भी आपने डिप्लोमा किया है, graduation के साथ में, तो आप यहाँ पर आविदन कर सकते हैं, 10,780 computer teacher की salary है, और color craft teacher की भी salary समान है, कला क्राफ्ट के लिए, कला क्राफ्ट एवम संगीत या ग्रह शिल्प, ग्रह विज्ञान विशैसे, home science से आप जो है, graduation हो, और आपने B.A.D. किया हो, या L.T. प्रेसिक्षन, physical education teacher के लिए, T.A.D. की जुरुत नहीं होती है, इसमें 3 पद है, salary 10,780 है, आपने B.A.D.C.P.A D.P.A.D. किया है, तो आप आविदन कर सकते हैं, T.A.D. जो है, इसमें नहीं चाहिए, उर्दू teacher की 14,520 salary रहेगी, इसमें जो है, graduate अगर आप है, उर्दू में, और आपके पास जो है, कोई degree, diploma है, तो आविदन करें, साहेकरस होई है, चपरासी के लिए 8th pass रहेंगे, तो सीधे जो है, चयन merit के आधार पर होगा, जैसे आपके high school में, intermediate में, इस नातक में, आपके जो है, कितने marks हैं, तो इनका, जो है, 10-10%, जिसमें, B.E.D. का आपका जो है, वो 30%, ये होगा, अगर आप पहले से ही, कस्तूर विद्धाले में पढ़ा रही हैं, तो प्रतेक पून अध्यापन के, यानि आपका एक वर्स का जो है, दो अंक आपको मिलेंगे, आपने तीन वर्स का किया है, तो आपको 6 अंक मिलेंगे, और इस तरीके से, जो है, सभी अंकों का भार जोड़ा जाएगा, और फिमेरिट बनेगी, तो यहाँ पर जो है, आप ध्यान दे, सबसे पहले समविदा के अधार पर ही वेकेंसी आती है, जो भी कैंडिडेट अगर सोच रहे हैं, कि कस्तूरा विध्याले में जब पर्मानेंट वेकेंसी आएगी, तब ही हम फॉर्म अप्लाए करेंगे, तो ऐसा नहीं है, यहाँ पर ही आप लोगों को पता लगया होगा, कि यह पर जो पहले से ही पढ़ा रहे हैं, टीचर, उनको काफी वायदा होता है, हर साल उनको जो है, इसका बेनिफिट मिलता ही है, जैसे ही नेक्स्ट येर दुबारा से वेकेंसी आती है, यही दुबारा से आविधन करते हैं, और इनको जो है, इनका नंबर सबसे पहले आता है, क्योंकि इनको जो है अंक भी मिलते हैं हर वर्स के ठीक है तो सम्विधा पर ही वेकेंसी होती है और यही जो है वो बिल्कुल रेगूलर बन जाते हैं हर साल जो है यही पर रहते हैं जब तक आप चाहा सकते हैं तब तक आप जो है उसी स्कूल में पढ़ा सकते हैं आवश्यक नियम और सर्ते जो है वो बिल्कुल पढ़ लें जो इंपोर्टेंट चीज है वो मैंने आप लोगों को बता दी है नियुन्तम 25 वर्स और अधिक्तम जो है 45 वर्स तक के केंडिरेट इसमें आविदन कर पाएंगे आरक्षन जो है राज्य सरकार के प्रापधानों के अनिस्वार ही दे होगा जो भी आरक्षित वर्ग है उत्रप्रदे सरकार के द्वारा जो भी नियम है उसके अधार पर यह ओफिशल वेबसाइट है आपका चैन जो है 11 महा 29 दिन के लिए होगा और कारे में ग्रेडिंग के आधार पर आपको ग्रेड दिया जाएगा पूरे साल में आपको मिलेंगे ग्रेडिंग के आधार पर संतोस जनक पाए जाने पर आगामी सत्र के लिए नेक्स्ट यर के लिए सेवा अनवंद का विस्तारी करण किया जा सकता है ठीक है तो आपकी पोस्ट को आगे बढ़ाते जाएंगे इसमें घबराने की बिल्कुल भी ज़रुत नहीं है कि आप जो है कॉंट्रेक्ट बेस पर यहाँ पर सेलेक्ट होते हैं तो आप कितने वर् नगर उत्तरप्रदिस स्पीड पोस्ट या पंजीकरद्नाक यानि रजिस्टर पोस्ट करना है आविदन पत्र के साथ में क्या-क्या लगाएंगे आप तो दोस्व प्रमानित फोटो यानि फोटो पर जो है आपके खुद के साइन हो नीचे समस्त सेक्षिक प्रेस सेक्षि जाती प्रमान पत्र, राजपत्रित अधिकारियों द्वारा निर्गत दो चरित्र प्रमान पत्र, आधार कार्ड, टैट आपका क्लियर है तो ये सर्टिफिकेट और अगर और भी कोई जो है आपने उच्चे योगिता हासिल की है तो इन सब की फोटो कॉपी इन सब की पद का नाम, विशय के सब्जक के लिए अपलाए कर रहे हैं और आरक्षन वर्ग, अगर आप जनरल के टिगरी के हैं तो आप उसे ब्लैंक छोड़ दें, कुछ नहीं लिखें, अगर आप आरक्षित वर्ग से हैं तो आपना आरक्षन वर्ग जरूर लिखें, सबसे पहले जो है, ओफिशल वेबसाइट पर चले आएं, सिधार्थ नगर की, यहाँ पर आप लोगों को होम पेज पर ही जो है, वाट्स न्यू में सबसे उपन नजर आएगा, टीचिंग और नॉन टीचिंग वेकेंसी इन कस्तूरवा गांधी बालिका विध्याल है, इस पर क्लिक कर करेंगे, तो आगे यहाँ पर दिया हुआ है, साइन डाउनलोड का, इस पर क्लिक करके, क्लिक हेर टू डाउनलोड, ठीक है, तो यह पूरी जानकारी थी, और भी किसी राज्य की वेकेंसी आएगी, कस्तूरवा विध्याले से वेकेंसी फिलाल उतर ब्रदेश से जो है वो लोग वेट करें, थैंक यू